जय हिंद, मैं अरविंद राय और हमारे साथ है शैलेश जी हैं, बापू शताब्दी इंटर कॉलेज में ये 2021 में ही सिलेक्शन लेके आए थे और सब्जेक्ट है इनका इंग्लिश। और जैसे मैं अभी बच्चों को ट्रेनिंग दे रहा था तो भैया आए तो इनसे बात चली कि 2021 के ही है, तो इनसे जानेंगे कि इन्होंने सब तैयारी कैसे की थी और कौन-कौन सी बुकें पढ़े हैं। तो अगली आवाज़ हमारे छोटे भाई शैलेश जी की।
Hello dear friends and uh, thank you for listening me. Uh, I am Shailesh Kumar Gautam from uh, Jada College and मैं 2021 में सिलेक्टेड कैंडिडेट हूँ इंग्लिश से। एंड आपको मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप टीजीटी के इंग्लिश सब्जेक्ट से तैयारी कर रहे हैं तो आ, इसके लिए आ, कई सारी बुक्स भी अच्छी मार्केट में आ गई हैं और आप ऑनलाइन बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं।
जी जी।
फ़िलहाल अभी तो मैंने एक यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया है, उसमें टीजीटी के कोर्स कोड नहीं मैंने उसको सेलेक्ट किया है। फ़िलहाल अभी एसएससी एमटीएस का चला रहा हूँ और फिर एकेडमिक लेवल के कुछ कोर्स हैं उसमें। और अगर आप लोग इंटरेस्टेड होंगे तो आप एक बार S S classes by Gautam sir YouTube channel पे आप एक बार मुझे सर्च कीजिएगा। और स्टूडेंट्स मेरे जो सिलेबस का एमटीएस का जो फर्स्ट बैच है उसमें आप जो है कि कमेंट कर सकते हैं। अगर ज़्यादा कमेंट्स मुझको मिलते हैं उस पर कि टीजीटी के कोर्स को मैं कंटिन्यू करूं या फिर आ, आप इसके लिए इंटरेस्टेड हैं तो फिर आप मुझे आप कमेंट कर सकते हैं, तो फिर मैं उस पर स्टार्ट करूंगा। फ़िलहाल अगर आप इंग्लिश के बुक्स की बात करें तो मार्केट में कई तरीके के बुक्स आ रहे हैं। अगर आपको ग्रामर अच्छे से प्रिपेयर करने हैं तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप रेन एंड मार्टिन से लेकर के आप ग्रामर का तैयारी कर सकते हैं। एंड रंजीत सिंह का सक्सेस इन योर हैंड था, उसको मैंने जो है कि अच्छे से पढ़ा था, वो बहुत अच्छी बुक है। फिलहाल ये दो बुक तो मुझे लगता है कि अगर आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं, अच्छे से आपको समझ में आता है, तो ये दो बुक बहुत ही काफ़ी होंगे आपको जो है कि <laughs> तैयारी करने के लिए।
अच्छा, कोई जैसे आपने सिलेक्शन हुआ आपका, इंग्लिश काफ़ी टफ सब्जेक्ट में आता है, आपकी स्ट्रेटजी क्या थी, जैसे आपने कैसे प्रिपेयर किया था टीजीटी के लिए?
जी जी। जी जी। आ, हमने जो है कि प्रिपेयर ऐसे किया था कि एक्चुअली में मैं 2015 से कोचिंग का बैच भी रन कर रहा था, तो ग्रामर तो लगभग मुझे 50% तैयार थे ऐसे ही।
हम्म,
और फिर बाद में जो लिटरेचर के जो पार्ट थे, तो लिटरेचर के पार्ट के लिए हमने जो है कि एक्चुअली में मैं जब लिटरेचर के पार्ट में आया तो मैं ऑनलाइन सर्च किया बुक्स, सबसे ज़्यादा बुक्स ही मैंने सर्च किए, उसमें कई सारे बुक्स आए, but success in in your hand Ranjit Singh का जो आ रहा था, डॉक्टर रंजीत सिंह का, वो बहुत अच्छी बुक लगी।
हाँ, अच्छा। हम्म,
मैंने उसको कंटिन्यू तीन महीने लगातार उसको मैंने पढ़ा, एक टाइम टेबल के साथ मैंने पढ़ा था, उसको टाइम टेबल भी लगा करके पढ़ा।
अच्छा,
और फिर आ, जो बुक्स थे जैसे रेन रेन एंड मार्टिन बताया, फिर वोकैब्स से रिलेटेड कुछ बुक्स थे, जैसे कि आ, एक बुक था, आ, मुझे अभी ख्याल नहीं आ रहा उसका, आ, वर्ड पावर मेड ईजी करके, तो ये बुक था, बहुत ही हेल्पफुल साबित हुआ मेरे लिए।
हाँ, हाँ हाँ।
और मैंने लगभग दो तीन महीने तक मैं एक जगह पर ऐसे आ, एक जगह पे मैंने एक रूम लिया और रूम में मैंने वो जो बेड था वो ऐसे ही प्लाई प्लाईवुड का बना हुआ था बेड, मैंने उसमें जो है कि बिस्तर वगैरह नहीं डाले थे।
हम्म। हम्म। अच्छा अच्छा।
<laughs> हमको जब भी नींद आती थी मैं ऐसे ही सो जाता था उस पर। हम सोचे कि मतलब अगर बिस्तर वगैरह डाल देते तो नींद बहुत ज़्यादा आती है, तो फिर और ये स्टूडेंट्स का भी ज़्यादा प्रॉब्लम होता है कि जब उन्होंने जो है कि स्टडी स्टार्ट किया उसके बाद से जो है उनको जो है कि नींद आनी शुरू हो जाएगी, ठीक है।
हाँ हाँ।
तो इससे अच्छा है कि ज़्यादा टाइम जो है कि बैठ के पढ़िए, नहीं तो आपको जब भी नींद आती है तो जैसे कि एक टाइम टेबल फिक्स करिए तो अलग बात है, लेकिन जब भी आपको नींद आती है सो जाइए, नो प्रॉब्लम, सो जाइए, भरपूर नींद लीजिए, उसके बाद से फिर उठिए, तो उसके बाद से आलस मत करिए, उसके बाद से तो है कि अपना जो है कि स्टडी कंटिन्यू करिए, उसके बाद से पढ़ना शुरू कर दीजिए, ठीक है। ये मेरा जो है कि तरीका रहा अपना, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, बस यही है सारी चीज़ें।
और जैसे कि कुछ हिंट अभी पेपर को लेके कुछ आइडिया है आप लोग को? कब तक टीजीटी pgt का होगा?
पेपर को लेकर के आइडिया तो <laughs> अभी इसके बारे में तो पूरे अच्छे से तो नहीं कह सकते, बट ये उम्मीद ऐसा कर सकते हैं कि जो लोकसभा चुनाव उसके पहले होने वाला है, पेपर होगा ही।
हाँ। अच्छा अच्छा।
हाँ
अच्छा एक चीज़ और भैया क्वेश्चन करते हैं, जैसे लड़के कुछ क्वेश्चन हमसे करते हैं तो सब्जेक्ट मेरा इंग्लिश तो है नहीं है तो अगर कोई लड़का इस टाइप को मांगेगा, बेटा जब नहीं इधर करो थोड़ा, अगर कोई मांगेगा तो मैं आपका नंबर दे दूँ, कोई दिक्कत तो नहीं?
जी जी। जी जी। जी जी बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
हाँ? अच्छा और, और कोशिश करिए, देखिए हम लोग तो सेलेक्ट हो गए हैं, लेकिन बहुत से बच्चे बच्चियाँ ऐसे ऐसे कमेंट्स करते हैं कि आपको यकीन नहीं होगा।
हाँ। हाँ जी जी। हाँ हाँ जी जी। जी जी।
मैं चाहता हूँ कि जो हम लोग सेलेक्ट होकर आए हैं इनकी कम से कम हेल्प हो जाए।
जी जी। जी आ, भरपूर मैं मैं भरपूर हेल्प करूँगा उसमें जो है कि आप मेरा नंबर भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, उसमें व्हाट्सअप भी है, व्हाट्सअप से आप जो है कि कंसल्ट कर सकते हैं मुझसे।
जी जी चलिए। हाँ हाँ। हम्म,
आ, हर एक तरीके से मैं जो है कि जो भी स्टूडेंट्स हैं हमारे वहाँ जो विद्यालय में हमारे यहाँ अध्यापक हैं, कुछ विहीन अध्यापक भी हैं, वो भी लगे हुए हैं, तो मैं हमेशा रोज़ जो है कि उनको कुछ बुक्स भी हमने सजेशन दिए, फिर अपने बुक्स जो है उनको ले जाके रख दिए, आराम से वो पढ़ रहे हैं, और फिर रोज़ाना जा कर के कुछ ना कुछ क्वेश्चंस मैं उनसे जो है कि डिस्कस करता रहता हूँ, तो फिर पढ़ने का जो है एक तरीका है वो डेवलप हो रहा है, ठीक ठाक हो जाएगा उसके बाद से।
हम्म, नहीं नहीं ठीक।
ओके।
चलिए इसके साथ धन्यवाद। और भैया एक रिक्वेस्ट है कि लड़कों के पक्का हेल्प करिएगा, क्योंकि नहीं इससे पहले मैं कई इंटरव्यू में कंडक्ट किए हैं, तो जैसे वे लड़के नंबर मांगते हैं, नंबर मैं देता हूँ तो वो लोग बोलते हैं कि यार नंबर मत दिया करिए, तो थोड़ा सा मेरे भी गुस्सा आता है कि यार हम भी, भी उसी बैच से निकले हुए हैं, हम भी, भी वहीं से निकले हुए हैं, लेकिन अब सिलेक्शन होने के बाद आदमी की मेंटलिटी थोड़ा सा हाँ
Thank you thank you. जी जी बिल्कुल बिल्कुल मैं जी जी। जी जी। जी जी। नहीं हाँ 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 तो सही बात है ना। हाँ। ऐसा ऐसा कोई वो नहीं है हमारे तरफ से, ऐसा कोई मेंटलिटी हमारी नहीं है। जितने भी स्टूडेंट सेलेक्ट होकर के जाते हैं या फिर मेरे जो भी फ्रेंड्स सेलेक्ट होकर जाते हैं तो खुशी होती है उसमें, एक बहुत ही अच्छा रहता है।
हाँ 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 बहुत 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 हाँ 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 चलिए थैंक यू भाई सलीम भाई।
ठीक, thank you, thank you, thank you sir.
ठीक ओके।